अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन का करीबी और पत्रकार जे.डे का हत्यारा इनामी गैंगस्टर दीपक सिसोदिया को bharat नेपाल बॉर्डर से पकड़ लिया गया। दीपक सिसोदिया अमरावती से पैरोल पर छूटकर अपने घर हल्द्वानी आया था और वापस जेल जाने की बजाय फरार हो गया था। उत्तराखंड पुलिस ऑपरेशन प्रहार के तहत फरार गैंगस्टर और इनामी अपराधियों के विरुद्ध लगातार कार्रवाई कर रही है। पत्रकार जे.डे हत्याकांड के दोषी दीपक सिसोदिया के चोरी छिपे नेपाल से हल्द्वानी आने जाने की सूचना एसटीएफ को मिली थी, जिसके बाद सीओ एसटीएफ सुमित पांडे के नेतृत्व में गठित टीम के द्वारा इनामी गैंगस्टर दीपक सिसोदिया को चंपावत जनपद के bharat नेपाल बॉर्डर बनबसा से गिरफ्तार किया गया। एसएसपी एसटीएफ आयुष अग्रवाल के अनुसार दीपक सिसोदिया को वर्ष 2011 में मुंबई में हुए पत्रकार जे.डे की हत्या के आरोप में उम्र कैद की सजा हुई थी। दीपक 2022 के जनवरी माह में मुंबई की अमरावती सेंट्रल जेल से पैरोल पर छूटकर हल्द्वानी आया था, जिसे मार्च में वापस जेल जाना था, लेकिन दीपक सिसोदिया पैरोल से फरार हो गया, जिस पर मुंबई पुलिस ने थाना हल्द्वानी में उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया था। छोटा राजन के इस मुर्गे को गिरफ्तार करने के लिए उत्तराखंड पुलिस पिछले एक साल से प्रयास कर रही थी, लेकिन दीपक सिसोदिया के नेपाल में छिपे होने के कारण उसकी गिरफ्तारी नहीं हो पा रही थी।
तो इसमें हमारी एसटीएफ की टीम लगातार लगी हुई थी इसको ढूँढने में और हमें कुछ सूचनाएँ मिल रही थी कि ये नेपाल में छुप कर रह रहा है और बीच बीच में अपने परिवार से मिलने के लिए यहाँ पर bharat में आता है। आ, तो उसी सूचना को डेवलप करते हुए हम नेपाल बॉर्डर पर बनबसा क्षेत्र से गिरफ्तार किया है और इसको हल्द्वानी थाने में दाखिल किया गया है। और ये काफ़ी नोटोरियस वो था, काफ़ी डेढ़ साल से यहाँ पे फरार चल रहा था, उम्र कैद की सज़ा इसको ऑलरेडी हो रखी थी।
आप देख रहे हैं dakhal news.